का और तुम कौन हो समुद्र में एक लड़की बोट में खड़ी थी उसके सामने एक 55 साल का आदमी और 30 साल का एक लड़का खड़ा था उस लड़की का सफेद सूर पूरी तरह खून से सना हुआ था उस लड़की के हाथ से खून बहरा था पर खून से ज्यादा उसकी आँख कि लाल थी, उस लड़की ने सामने खड़े आदमी से पूछा, क्यों, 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 क्यों संजय अंकल, आप मुझे क्यों मार रहे हो, मैं तो आपकी बेटी जैसे हूँ ना, तो तो आप मुझे क्यों मार रहे हो, और प्रशान्द, तुम तुम उचसे प्यार करते हो ना, तो फिर तुम ऐसा कैसे कर सकते हो उसकी बात सुनकर प्रशान्द जोर-जोर से हसने लगा, उसकी हसी शैतानों से कम नहीं थी संजे नहीं कहा ओ अकांचा कितनी भोली हो तुम मैंने कहा और तुमने मान लिया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ नो बेबी नो मुझे तुम्हारी उस दौलत से उस महल जैसे घर और सबसे ज्यादा तुम्हारे बिसनेस से प्यार है जो अब मेरा है और अब जब मेरा सच्छा प्यार मेरे पास है तो मैं तुमसे प्यार कनाता क्यों करूँ यह कहते वक्त वो अपने हाथ में पकड़े चाकू को अकांचा के जहरे पर फेरते हुए नीचे ले जा रहा था उसने वो चाकू उसके पेट में घुसा दिया अकांचा की आखों के आगे दुंदला पंचाने लगा उसने आखरी बार आख्यों उठा कर अपने संजे अंकल की तरफ देखा जो उसे देखकर कुटलता से मुस्कुरा रहे थी संजे ने आगे आकर उसे गले लगा कर उसके कान में कहा मेरा प्यारा बच्चा जाकर अपने मरे हुए माबबाप के पास खुश रहना और हमें यहाँ खुशी से जीने देना इतना कहकर उन्होंने अकांशा को पानी में धक्का दे दिया अकांशा समुद्र की गहराईयों में डूबने लगी उसकी आखों के सामने एक ग्यारा साल की बच्ची का चेहरा आने लगा जो एक बड़े से गार्डन में खेल रही थी उसके पीछे पीछे उसके पापा भूम रहे थे उन्होंने कहा अक्ष्यू बेटा चलो ममा बुला रही है तुम नहीं आई तो तुम्हारे साथ मुझे भी मार पड़ेगी क्या तुम अपने पापा को मार खाते हुए देखना चाहती हो यह सुनकर वह लड़की जोड-जोड से हसने लगी उसने अपने पापा का हाथ पकड़ कर कहा चलो पापा अक्षु को भूख लगी है यह कहकर वह अपने पापा के साथ घर में चाने लगी वह काफी बड़ा घर था बिल्कुल एक महल की तरह किचिन से एक औरत की अवाज आई औरत ने कहा आ गए आप दोनों जल्दी आईए नाश्ता कर लीजे नहीं तो ठंडा हो जाएगा वो तीनों साथ पैट कर नाश्ता करने लगे वो सभी काफी खुश थे तीन लोगों का यह छोटा परिवार एक दूसरे के लिए काफी था लेकिन फिर उनके परिवार में संजे अरोरा नाम का शक्स आया जो वीना जी और महेश जी का कॉलेज फ्रेंड था और उसके बिसनिस में कुछ परिशानी हो रही थी और जिसके कारण वो महेश जी की मदद मांगने आया था और जिस तरह से वो उनके घर को देख रहा था उसकी आँखों में लालच साफ दिखाई दे रहा था पर शायद वीना और महेश ने ये नहीं देखा और यही उनकी सबसे बड़ी गल्दी थी उन्होंने उसकी मदद की और अपनी कमपनी के कुछ प्रोजेक्ट्स भी संजे को दे दिये पर संजे अरूरा की नजर तो कहीं और ही थी धीरे धीरे संजे का बिजनेस भी चलने लगा उसका महेश के घर आना जाना भी काफी बढ़ गया और वे उसकी कमपनी में भी काफी आया जाया करता था महेश राथी राथी कॉर्परेशन के मालिक थे उनकी कमपनी देश में काफी बड़े लेवल पर काम किया करती थी उनकी कमपनी अलग-अलग करह के बिजनेस भी करती थी और उस पर संजय की बुरी नजर पड़ चुकी थी उसने धीरे धीरे अपने लोगों को राथी कॉर्परेशन में प्लान करना शुरू कर दिया था जो से वहां हो रहे हर काम की खबर देते थे